तो आज मैं आपको आलू गोभी की ड्राई सब्जी बनाने का एकदम इजी तरीका बताऊँगा। इस तरीके से आप ये सब्जी बनाएँगे, एकदम खिली खिली सब्जी बनेगी और बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक फूल फूल गोभी का लिया है और दो आलू लिए सबसे पहले हम कटिंग करेंगे। तो ये देखिए, गोभी के फूल को आपने इस तरह से पकड़ना है और चाकू की नोक से ना जो फूल फूल है उनको आपने काट लेना है इस तरह से। जो हार्ड वाला डंठल होता है ना, उसका यूज आपने कम करना है और जो गोभी के बड़े फूल है उनको आपने वन बाई टू कर देना है और जो छोटे फूल हैं उनमें आपने कट लगा देना है। देखिए इस तरह से आपने गोभी की कटिंग कर लेनी है और जो आलू है उसको आपने बेजेस में काटना है। तो ये देखिए थोड़े से मोटे मोटे पीस काटने हैं क्योंकि जब हम आलू को फ्राई करते हैं तो गल जाते हैं। आप चाहें क्यूब्स में भी काट सकते हैं आलू को। तो इस तरह से आलू कटिंग कर लीजिए। और मसाला बनाने के लिए यहाँ पे मैंने तीन टमाटर, थोड़ा सा अदरक और चार हरी मिर्ची ली है। टमाटरों को या तो आप बारीक काट लीजिए या फिर आप मिक्सी ग्राइंडर जार है तो मिक्सी ग्राइंडर जार में पीस सकते हैं या कद्दूकस की सहायता से आप इनको कद्दूकस कर लीजिए। जो भी आपको इजी तरीका लगता है उस तरीके से आप इनको काट सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इनको कद्दूकस करके इनकी प्यूरी बना ली है और इसके बाद एक कढ़ाई लेंगे और उसमें ऑयल ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लगभग 100 ग्राम ऑयल ऐड किया है। ऑयल में हम ना आलू और गोभी को फ्राई करेंगे तो थोड़ा सा ऑयल मैंने ज़्यादा डाला है ताकि ये जल्दी फ्राई हो जाए। और ये देखिए यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखी है और मीडियम टू हाई फ्लेम में आलू को आपने तब तक फ्राई करना है जब तक आलू अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अगर आप इतने ऑयल का यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो दो से तीन बड़े चम्मच आप ऑयल के डाल दीजिए कढ़ाई में और उनको शैलो फ्राई कर लीजिए। तो ये देखिए यहाँ पे हमारे जो आलू हैं अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। इसके बाद आलूओं को ना निकाल लेते हैं। तो अच्छा कलर देना आपने देखिए तो थोड़े ऑयल में भी आप इनको डीप फ्राई कर सकते हैं, ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। और आलू को फ्राई करके आपने इनको एक छन्नी के ऊपर रख देना है ताकि इनमें जो एक्स्ट्रा ऑयल है ना वो निकल जाए। और गोभी को आपने अच्छी तरह से धो लेना है और धोने के बाद आपने गोभी का अच्छे से पानी निकलने देना है और गोभी को भी इसी तरह से आपने फ्राई करना है यहाँ पे। तो ये देखिए और कंटिन्यू आपने पलटाना चलाते रहना है ताकि गोभी है ना सारी गोभी में एक जैसा कलर आए। तो ये देखिए गोभी को भी मैंने मीडियम टू हाई फ्लेम में अच्छी तरह से यहाँ पे फ्राई कर लिया है। इसका गोभी को भी निकाल लेते हैं और गोभी को भी आपने निकालने के बाद एक छन्नी के ऊपर रखना है ताकि इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है ना वो निकल जाए। तो ये देखिए आलू और गोभी को मैंने फ्राई कर लिया है। काफी सारा ऑयल बच गया कढ़ाई के अंदर, तो ऑयल को ना निकाल लेते हैं और निकाल के बाउल में रख लेते हैं। इस ऑयल का यूज आप तड़कों में कर सकते हैं। और बचे हुए ऑयल के अंदर थोड़ी सी हींग डालेंगे, आधा छोटा चम्मच आपने इसमें साबुत जीरा ऐड करना है। जीरे को आराम से तिड़कने दीजिए और फिर आपने इसमें हरी मिर्ची ऐड करनी है। मिर्ची को मैंने वन बाई टू करके ऐड की है और साथ में आपने अदरक के जूलियन ऐड करने हैं। यहाँ पे अदरक के लच्छे निकाल के यूज किए यहाँ पे मैंने। आप चाहे मिर्ची और अदरक को बारीक काट के भी डाल सकते हैं तड़के में। फिर हम इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और आधा छोटा चम्मच इसमें देगी मिर्च पाउडर या कश्मीरी मिर्च पाउडर डालेंगे। इससे ना कलर अच्छा आएगा। हल्दी और मिर्ची को थोड़ा सा पका लेते हैं। जल्दी से आपने इसके अंदर टमाटर भी ऐड कर देने हैं और टमाटरों के साथ में आपने आधा छोटा चम्मच नमक ऐड कर देना है। अब आपने गैस की फ्लेम हाई करनी है और हाई फ्लेम में टमाटरों को तब तक पकाना है जब तक टमाटर पकने के बाद अच्छे से ऑयल ना छोड़ते हैं। तो ये देखिए टमाटरों ने ऑयल छोड़ दिया है। आधा छोटा चम्मच आपने इसमें धनिया पाउडर ऐड करना है।
थोड़ा सा इसमें जीरा पाउडर ऐड करेंगे और साथ में आपने थोड़ी सी रोस्ट की कसूरी मेथी डालनी है। आप भुना हुआ जीरा पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं सब्ज़ी बनाने के लिए और मसालों को भी टमाटरों के साथ अच्छे से पका लेते हैं यहाँ पे। तो ये देखिए, मसाले भी हमारे टमाटरों के साथ अच्छी तरह से पक चुके हैं। फिर आपने इसमें दो बड़े चम्मच दही ऐड करना है और दही आपकी ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए। आप इसमें फ्रेश दही का यूज़ करें और दही को भी अच्छी तरह से पका लीजिए टमाटरों के साथ में, ताकि दही का अपना जो टेस्ट होता है ना, वो खत्म हो जाए। तो क्या देखिए, दही भी हमारी अच्छे से पक के दानेदार हो चुकी है, अच्छे से ऑयल छोड़ दिया है। थोड़ा सा हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी यहाँ आपने तो डाला है क्योंकि हमारा जो मसाला है ना बिल्कुल ड्राई हो चुका है। इतने ड्राई मसाले में अगर हम सब्ज़ी ऐड करेंगे तो सब्ज़ी के ऊपर अच्छे से कोट नहीं हो पाएगा। फिर हम इसमें थोड़े से हरे मटर ऐड करेंगे। अगर आपके पास हरे मटर ना हो तो आप इनको स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने फ्रोजन हरे मटर का यूज़ किया है। ये ऑलरेडी पके होते हैं, इनको पकाने की ज़रूरत नहीं होती ज़्यादा। थोड़ा सा इसमें गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे और जो फ्राई किए आलू और गोभी है ना, वो भी इसके अंदर ऐड कर देते हैं। और आप देख सकते हैं आलू और गोभी के अंदर जितना भी ऑयल है ना, वो अच्छी तरह से निकल चुका है। लास्ट में आपने ऊपर से थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालना है, थोड़े से अदरक के जूलियन डाल दीजिए और इसके बाद आपने गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई करनी है। मीडियम टू हाई फ्लेम में आलू और गोभी को मसाले के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और अच्छे से गर्म भी कर लेना है। और ये देखिए, इसके बाद आपने सब्ज़ी को ना ऊपर से।